कोरोना काल में सब के काम धंदों पर ताला लग गया लेकिन इसके उलट कोई काम अगर चला है तो वो है मेडिकल का मेडिकल एक ऐसा सेक्टर है जहां मंदी आए या कोई और आपडा इस पर किसी का असर कभी नहीं दिखाई देता ऐसे में अगर आप रोजगार के रूप में मेडिकल से जुड़ जाएं या मेडिकल से जुड़ा कोई काम कर लें तो काम काज का कभी कोई टेंशन नहीं होगा इसलिए आज हम आपके लिए लाए हैं एक ऐसा ही काम अपोलो का नाम तो आपने सुना ही होगा Medical sector में Apollo एक बहुत बड़ा ब्रैंड है इसके साथ लोगों का भरोसा भी जुड़ा हुआ है और अब Apollo Group आपको अपने से जुड़ने का मौका दे रहा है आप बहुत कम निवेश करके Apollo Diagnostic Center खोल सकते हैं कमपनी का ये कारोबार फ्रेंचाइजी मौडल के रूप में उपलग है तो चलिए जानते हैं कैसा रहेगा ये कारोबार आपके लिए क्या होगा खर्च और कैसी होगी इसमें आपके कमाई पहले आपको बता दें Apollo Diagnostic Center होता क्या है Apollo Diagnostic में Pathology Service मलती है इस सेंटर पर अलग-अलग तरह की टेस्ट होते हैं इस सेंटर को Medical Term में PCC यानि Patient Care Center कहते हैं यहां कोई मरीज जब टेस्ट करवाने आता है तो सेंपल कलेक्ट किया जाता है बता दें PCC सेंटर में सेंपल की जांच नहीं की जाती है डाइगनोस्टिक सेंटर सेंपल कलेक्ट करने के बाद उसे Central Lab भेज देता है वहां उसकी रिपोर्ट तयार की जाती है और रिपोर्ट ऑनलाइन अपलोड कर दी जाती है PCC सेंटर को इसका एक्सिज रहता है जिसकी मदद सिवे मरीज को हाड कॉपी शेयर कर सकते है या फिर मरीज को ऑनलाइन मेल या वटसेप के जरीए भी रिपोर्ट शेयर कर दी जाती है ये तो बात हुई अपलो डाइगनोस्टिक सेंटर होता क्या है आब आते हैं मुद्दी की बात पर यानि इस फ्रेंचाइजी को अगर आप लेना चाहते हैं तो क्या करना होगा इसके डाइगनोस्टिक सेंटर को खोलने के बाद आपके पास लोग क्यों आएंगे और खर्च कितना होगा सबसे पहले तो फ्रेंचाइजी को अपॉलो जैसे बड़ी ब्रेंड का फायदा मिलता है कंपनी की तरफ से उसे प्रमोट भी किया जाता है ताकि आपकी दुकान अच्छे से चल सके जहां तक बात जगा और खर्च की है तो बता दें पी सी सेंटर को खोलने के लिए 180 से 200 स्क्वार फिट एरिया की जरुवत होती है सिंगल यूनिट के लिए इंवेस्टमेंट 3 से 5 लाख रुपे है वहीं अगर आप क्लस्टर यूनिट खोलना चाते हैं यानि कोई बड़ा एरिया में खोलना चाते हैं 15 से 20 लाख रुपे का इंवेस्टमेंट है यह थोड़ा बड़ा मॉडल है इसलिए इस पर ना भी जाएं तो हम 3 से 5 लाख वाले पर फोकस करते हैं कंपनी एक लाख रुपे ब्रेंड फीस के तौर पर लेती हैं कंपनी का कॉंट्रेक्ट PCC सेंटर खोलने के लिए 5 सालों का होता है उसके बाद इसे रीन्यू कराने की जरुवत होती है यहां सबसे जरूरी बात यह है कि जगह अगर आपकी अपनी हैं तो आपको रेंट नहीं देना पड़ेगा जिसका फाइदा आपको मिलेगा इसके लावा आप किराय या लीज पर स्पेस होगा तो हर महीने उसका किराया भी भरना होगा जो आपकी कमाई में से ही कटेगा वहीं Apollo Diagnostic Center को कंपनी की तरफ से Logistics, Software License, Marketing Support, Business Development Sales Team की सविस मुफ्त में मिलती है अब आते हैं सबसे हैं मुद्ध यानी की कमाई कितनी होगी कंपनी की तरफ से हर टेस्ट पर आपको कमीशन मिलता है और अलग-अलग टेस्ट के लिए कमीशन रेट भी अलग-अलग है लेकिन यहाँ आपको बता दे हैं अपोलो की और से मिलने वाली कमिशन के बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई है लेकिन एक अंदाजे के तौर पर आप एक साल में लगाए गए पैसे कमा लेंगे इसका दावा कंपनी की और से किया गया है इसके अलावा ज्यादा फायदे के लिए आपका डागनोस्टिक सेंटर अगर किसी डॉक्टर के क्लीनिक के पास हो तो यह ज्यादा अच्छा रहेगा अब अगर आपने मन बना ही लिया है इस बिजनिस को शुरू करने के लिए तो कंपनी की अधिकारिक वेबसाइट है www.apollodiagnostics.in इस पर जाएं डाहिनी तरफ एक फॉर्म दिया होगा इसे भर दें भर कर जमा कर दें कंपनी के पास आपकी पूरी जानकारी पहुँच जाएगी और आपको कॉल बैक किया जाएगा इसके अलावा आप इससे जुड़ी जानकारी कस्टूमर केर नंबर या फिर इमेल आईडी customer.care at apollodiagnostic.in पर भी ले सकते हैं उमीद है ये जानकारी आपके काम आएगा